जब कम उमर में वित्वा बनी बिनोधिनी उस समाज में अपने उपर लगाए गए हजारों नियमों को चुनाती देकर एक शादी शुदा मर्त के साथ संबंद बनाती हैं। आपकी तरह हमें भी कहानिया सुनना पसंद है। इसलिए हम आपके लिए सिर्फ फिल्म की कहानी ही नहीं बलकि एक अलग एक्सपीरियंस भी लेकर आते हैं। इसलिए गौर के कुछ उपन्यास में से एक है चोखेर बाली यानि आखों का कंकड जो आखों को चुपता तो है फिर भी सबकी आखों में बसता है। कहानी वहां से शुरू हुई जब कलकत्ता के जमेदार घराने के विद्वा राज लक्ष्मी अपने एकलोते बेटे महिंदर के लिए पड़ी लिखी सुंदर बिनोदिनी का रिष्टा लेकर आई। मगर उसने इनकार कर दिया क्योंकि उस समाज में औरतों के लिए पड़ी लिखी होना गुण नहीं अफ़गुण था। अपनी बेहन समान विद्वा ननद अर्नपुन्ना के बेटे बिहारी बाबू जो महिंदर का दोस समान भाई भी है के लिए भेशती हैं। इसलिए क्योंकि उसके पिता की मृत्यू के बाद वो और उसकी मां महिंदर के परिवार पर ही आश्रित है। इसलिए वो भी बिनोदुनी की तस्वीर बिना देखे ही इनकार कर देता है। बिनोदुनी की शादी महिंदर के ही दूर के रिष्टदार में संपन्न हो गई। पर दुर्भागे वश कुछ ही दिनों में वो विद्वा हो गई। एक दिन अर्णपुन्ना के बेटे बिहारी बाबू के लिए उसके दूर की भतीजी आशालता का रिष्टा आया। उसके साथ मित्र महिंदर भी लड़की देखने गया। लेकिन आशालता को देखकर महिंदर ने उससे शादी का प्रस्ताफ रख दिया। आशालता पसंद होने के बावजूद मचपूरन बिहारी बाबू को पीछे हटना पड़ा और इसके साथ उन दो मित्रों में एक दूरी सी हो गई। अपने दामपत्य के शिर्वाती जीवन का महिंदर और आशालता दोनों ही उप्भोग कर रहे हैं। सास राश लक्षमी जब देखती है कि काम काच से महिंदर का मन बिलकुल हट चुका है तब वो नराज होकर कुछ दिनों के लिए अपने माईके की तरफ चड़ी गई। वहाँ उसकी बलाकात बिनोधनी से हुई जिसको वो अपनी बहु बनाना चाहती थी। उसे विद्वा वस्तर में देखकर उसे बहुत दुख हुआ। बिनोधनी भी पूरे मन से उनके सेवा करने लेगी और उनका दिल जीत लिया। फिर यू हुआ की एक दिन बिहारी बाबू के नाम लिखा महिंद्र का एक खट बिनोधनी के हाथ लगा जो राज लक्षमी को डाकिया गलती से दे गया था। जिसमें महिंद्र ने जान बूच कर बिहारी को जलाने के लिए अपने और आशलता के प्रेम सम्मंध की बाते लिखी है। उसकी उंगलियों का स्पर्श बहुत मुडायम है। अपने गीले बाल जब वो जटकती है तो पानी की बूंद मानो मोतियों की तरह बिखर रहे हो। उसकी आँखों की शरारत किसी मासूम बच्चे की तरह है। मैं खुश किसमत हूँ जो ये इंद्र धनुष हमेशा मेरे पास रहता है। महिंद्र का ये खट तीर की तरह चलनी कर गया बिनोदिनी को। वो देखना चाहती थी उस आदमी के गर्फ को जिसने उसका तरसकार किया। वो देखना चाहती है कि वो से देखकर हसता है या तडपता है। और इसी के साथ राश लक्ष्मी की एक बार कहने भर से वो उनके स आने की दूसरे दिन ही छट पे उसकी आशालता से मलाकात हुई बिनोधनी की बिल्कुल उल्टा आशालता कम पड़ी लिखी बड़े ही सेरल मन की औरत है उससे दोस्ती का हाथ बढ़ाने में बिनोधनी को कोई परिशानी नहीं हुई और बातों बातों में वो उनके कमरे तक दाखिल हो गई मेज पे बड़ी तस्वीर पे एकाएक उसकी नजर पड़ी पूरे कमरे में से एक मरदाना खुश्बू आ रही है अलमाडी में रखे किताबों में खीड़े लगने को लेकर जब बात उठी बिनोधनी ने आशालता को एक कागस पे अंग्रेजी में बिनोधनी के लिए एक कोथूहल जनम लेनी लगी उस समाज में विद्वाओ के लिए बहुत नियम थे वो बिस्तर पे सो नहीं सकते मास मच्छी को हाथ तक नहीं लगा सकते गाना बजाना से कोसो दूर रहना होता था जूते नहीं पहन सकते और तो और चाय तक पीने पे प इस दिन राज लक्षमी की कमरे में अचानक बिहारी बाबू से उसकी मलाकात हो गई वो भी बिनोधनी के रूप को देख कर दंग रह गए और बातों में तो जैसे बिनोधनी को कोई हरा ही नहीं सकता उस दिन के बाद से एक अच्छी बात हुई बिहारी बाबू का आना जा गया ये सब उसका हो सकता था अगर महिंद्र बाबू शादी से इनकार ना करते ये सारा दोश उनहीं का है तो भुगतना भी उनहीं को पड़ेगा देखते देखते महिंद्र की शादी को एक साल हो गए एक दिन वो दोनों बिहारी बाबू और बिनोधनी सहित घूमने गए कुछ देर के लिए उन दोनों में बाते भी हुई बिहारी बाबू बहुत सुलजे हुए उच्च कोटी के इंसान है उन से महिंदर की तुलना नहीं किये जा सकती वहां आशालता के आगरा पे जब बिहारी बाबू तलाब में कमल लेने उतरे मौके का फाइदा उठा कर उन दोनों को वहां अकीला छोड बिनोधनी पाउं में काटा लेकर महिंदर बाबू के पास गई जिसे निकालने के लिए महिंदर को बिनोधनी के पाउं पकड़ने ही पड़े लेकिन असली काटा तो बिनोधनी ने महिंदर के मन में बोया है आज पाओ पकड़ा है, कल कलाई भी पकड़ेंगे वापसी के अगले दिन महिंदर का पैर फिसल कर गिरने से उसकी कमर में चोट आ गई जिकिसा के लिए तुरंत बिहारी बाबू को बलाया गया महिंदर का कुछ दिनों के लिए चलना फिरना निशेध हो गया ऐसे मैं उसने बिहारी बाबू को जलाने के लिए कहा सोच रहा हूँ इसी मौके पे आशालता और बिनोधनी को साथ लेकर कई घूमाओ जिसे सुनकर बिहारी बाबू को अजीब लगा उसने बोला बिनोधनी को क्यो ले जाना चाहते हो तुम जो करना चाह रहे हो कभी सोचा है आशालता पर क्या गुजरेगी महेंदर ने जवाब दिया क्योंकि मेरे पीछे तुम्हारे भरोसे मैं उसे छोड़कर नहीं जा सकता और वैसे भी जिस तरह तुम आशालता के कहने पे गले तक पानी में उतर गए बिनोदनी बोलेगी तो पता नहीं क्या ही कर बैठोगे बच्पन सही महेंदर को बिहारी बाबू से हर चीज बहतर चाहिए बिहारी बाबू दुखी मन वहां से उठकर चले गए बिहारी बाबू के लिए आए एक और रिष्टे की खबर सुनकर अचानक ही रसोई घर में काम कर रही बिनोदनी की उंगली कट गई इससे पहले की बिहारी बाबू आते ये मौका महेंदर अपने हाथ से जाने नहीं देगा उस छोटे से खरोश के लिए वो उसी कमर में दर्द लिए बिनोदनी को उसी वक्त अस्पता ले गया जबकि बिनोदनी को भी मालूम है पानी किस तरफ पह रहा है उनके निकलने की खबर लगते आज पहली बार राश लक्ष्मी को थोड़ा अजीब लगा उसने आशालता को अगाह किया कि तुम अपने पती को समय रहते समाल लो पर बिचारी आशालता बिनोदनी के दाव के सामने कहां टिकेगी शाम को ही बिहारी बाबू का बिनोदनी के लिए छोड़ा खट उसे दराज से बिला जिसमें महिंदर के मंशा जान कर उसने बिनोदनी से अपना प्रेम आगरा चताया और उसे महिंदर का घर छोड़ कर अपने पास आने का आमंत्रन दिया लेकिन बहुत देर हो चुकी थी बिनोधिनी इर्शा में अंधी हो गई थी और अपनी और बढ़ते महिंदर को बिनोधिनी डोक नहीं सकी खतों के जरिये मिलने की जगा और समय ठीक होने लगे बिनोधिनी को समाज में मान समान चाहिए महिंदर से जो वो उसे देने में असक्षम है एक दिन बिनोधिनी की बकसे में कुछ खोचते वक्त आशा लटा को महिंदर के लिए के खत मिले जिन्हें पढ़कर उसे एहसास हुआ उसने आस्तिन के साप को पाल रखा था और डिसे जाने का पता तक नहीं चला वो बेफकुफ सही पर बेशरम नहीं थी सास राश लक्षमी को सब बता कर अर्नपूर्ना बुआ के साथ हमेशा के लिए काशी चली गई मिनोधिनी हर अपमान सहकर भी वहां रही कि शायद महिंद्र उसे वो दर्जा दे पाए जिसकी वो खुद को अधिकारी समझती है पर ऐसा नहीं हुआ एक विद्वा से संबंध तो बनाए जा सकते थे पर शादी नहीं की जाती यह राश लक्षमी ने भी इज़त पकड़ी या तो इस घर में बिनोधनी रहेगी या मैं बिनोधनी का सब्र जवाब देग्या गाड़ी बुलवा कर वो खुद ही वहां से निकल गई लेकिन अपने घर के बजाए वो बिहारी बाबू के पास गई इस उमेद में की शायद वो उसे रहने की जगा दे सके पर ऐसा नहीं हुआ बिहारी बाबू का इंतजार खतम तो हुआ लेकिन फिर वही बात आकर ठहर गई वो महेंदर की उत्रन थी उसका जूठा जिसका गले से उतर पाना अब बिहारी बाबू के बस में नहीं दुखी होकर बिनोदनी अपने गाउं अपने कुटिया लाटाई एक बार के लिए उसे लगा भी कि ये जीवन पूरी तरह व्यर्थ हो चुका है ना ही सम्मान मिला ना प्यार क्यों ना इसे खुद ही खतम कर दू फिर कुछ ही दिनों में उसे ढूंटा हुआ महिंदर वहां आया उसने कहा मैं सब तुम्हारे ले छोड़कर आ गिया हूँ बिनोदनी जवाब में बिनोदनी ने कहा तुमने नहीं छोड़ा आशालता ने तुम्हें छोड़ा है तब जाकर तुम यहां आये हो बिनोधिनी को महिंदर से कभी प्रेम नहीं था पर हाँ, वो समाज में उसके जरीये सम्मान जरूर चाहती थी वो उसे लेने तो आया, पर सम्मान के साथ नहीं, लोगों से छुप कर आज महिंदर को बिहारी के सामने अपनी हार सुकार करनी पड़ी जब बिनोधिनी ने उसे ठुकरा कर कहा, तुम बिहारी बाबू से कहोगे मुझे अपना ले, मुझे पता है, वो तुमें कभी ना नहीं कहेंगे महिंदर चुप चाप खड़ा रहे गया अगले दिन बिनोधिनी ने महिंदर के साथ काशी चलने को कहा शायद उसे पता है, अब उसे क्या करना है वहाँ पहुँचकर कुछ दिनों बाद, उसे मासी अर्नपूर्ना के साथ आशा लता दिखी जो पेट से है, उसे देख एक बार फिर बिनोधिनी को लगा मैं कभी मा नहीं बनी, क्योंकि मेरे बच्चे को कोई बाप का नाम नहीं देता अपनी तकदीर से बगावत में बिनोधिनी इतनी दूर निकल गई कि उसे पता ही नहीं चला, कब उसका साहस दुसाहस में बदल गया पर फिर भी वो अपनी तकदीर से हर बार हारी है अपने दुसाहस का प्राइशत के लिए ही शायद वो काशी आई है कि एक बार के लिए वो आशालता को उसका महिंद्र लोटा सके एक सुभा उसी घाट पे बिहारी बाबू आए महिंद्री की माँ चल बसी थी वही खबर आशालता और अपनी माँ को पहुचाने आया है महिंद्र को ये खबर मिलते ही वो आशालता को ले कर वापस चला गया जब बिहारी बाबू को पता चला अब महिंद्र और बिनोद्नी सच में साथ नहीं है उसने बिनोद्नी को अपनाना चाहा उसे शादी का वादा किया पर अगले दिन उसे वहाँ विनोधिनी नहीं मिली यही फर्क है जद और प्यार में महिंद्र उसके जद थी लेकिन बिहारी बाबू उसका असली प्रेम उस समय विद्वा विवा पाप था बिनोदिनी बिहारी बाबू से इतना ही प्यार और समान करती थी कि विद्वा विवा का कलंग वो उनके सर पे नहीं लगा सकी उसके लिए ये शादी का प्रस्ताव ही बहुत समान जनक बात है बहुत दिनों बाद बिनोदिनी का खट आशालता के नाम आया उसमें लिखा था कि बाहर से हम दोनों जितने भी अलग यूना थे पर हमारे अंदर एक बात एक समान थी एक सुखी घर की एक्छा जो हर औरत का अधिकार है पर मुझे नहीं मिला मैंने तुमसे इर्शा नहीं की तुमारे पास जो सब था उससे इर्शा थी कभी सच में सहीली माना हो तो एक अंतिम बार मुझे माफ कर देना बिहारी बाबू ने बिनोदिनी को हर जगा ढूंडा आशा लटा के हाथों मित्रता खोई महिंद्र के हाथों लच्चा और बिहारी बाबू के हाथों प्रेम खोकर अब बिनोदनी किसी को कहां मिलेगी वो उस बोजिल हवा की तरह है जिसका भारीपन महसूस तो होता है पर नजर नहीं आता इसी के साथ ये कहानी भी खतम हुई दोस्तो आज की एक्स्पिनेशन आपको कैसी लगी कमेंट में जरू शियर करें और चैनल को भी पक्का सस्क्राइब कर ले आपसे जल मिलते हैं अगले वीडियो में बाबाई लव यू एंड टेक केर फ्रेंज